Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम करने वाले हैं unboxing W R eight hundred mic की, जो कि मैंने परचेज़ किया था अमेज़ोन पे और ये मुझे सेवनटीन हंड्रेड का पड़ा था। तो आज देखते हैं इसका रिव्यू देखते हैं और इसकी unboxing देखते हैं, इसके बाद क्या क्या चीज़ें मिलती है वो सब देखते हैं। तो let's go और करते हैं इसकी unboxing.
तो गाइस कुछ ऐसा दिखता है wr800 का बॉक्स और इस पर लिखा हुआ है wr800 और राइट की कंपनी का नाम लिखा हुआ है। तो गाइस हमें इसके साथ चार्ज फ्री चीज़ें मिलती हैं जो बॉक्स के अंदर आती हैं। एक तो ये नॉइस फ़िल्टर कवर, मतलब एक तरह से एक कवर है, हम कैप लगा सकते हैं एक तरह से ऊपर माइक के ऊपर, जो हमें थोड़ी सी हेल्प करता है नॉइस रिडक्शन में। और हमें दूसरी चीज़ जो मिलती है, मिलता है शॉक माउंट। और जो तीसरी चीज़ मिलती है हमें वो है एक एक्सएलआर केबल और एक साउंड कार्ड, जिसमें हम अपने माइक का जैक और ईयरफोन का जैक लगाकर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और साइड में कुछ खास लिखा नहीं। और गाइस पीछे से आप जैसे देख रहे हैं, इसमें हमें तीन कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ब्लैक, वाइट एंड ब्लू। तो गाइस मेरा मन था ब्लैक लेने का, पर मैं ले नहीं पाया क्योंकि मुझे जल्दी चाहिए था, तो अवेलेबल नहीं हो पाए, तो मैंने ब्लू ही लिया। तो गाइज़ इसको करके देखते हैं अब हम ओपन कहाँ से होता है। हम्म, तो गाइज़ अब इसको हम ओपन करके देखते हैं। हाँ, यहाँ से देखिए गाइज़ आप इसको ओपन कर सकते हैं, ऐसे करके खोलिए और ऐसे खुल जाता है ये बॉक्स। और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो गाइज़ इसके अंदर हमें मिलता है सारा सामान। तो शॉक माउंट जो है इसका एक कवर में रैप था ये, तो मैंने रैप हटा दिया है। तो ये अच्छी क्वालिटी, मतलब अच्छी नहीं, एक चीप क्वालिटी का हमें शॉक माउंट मिल जाता है और यूजेबल बहुत अच्छे से है। तो साइड में रखते हैं इसको। और हमें मिलती है ये एक्सएलआर केबल, सॉरी बहुत अच्छी लेंथ में और अच्छी क्वालिटी की एक्सएलआर केबल है। और ये 3.5 एम एम का जैक है जो हमारे साउंड कार्ड में लगेगा। तो इसको भी रखते हैं अब हम साइड में एक बार और देखते हैं दूसरी चीज़। अब हम देखते हैं इसका साउंड कार्ड कैसा है। तो साउंड कार्ड हमें राइट कंपनी का ही मिलता है और अच्छी क्वालिटी का साउंड कार्ड है। और आप जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पे एक हेडफोन और माइक का, तो यहाँ पे आप अपना माइक के जैक लगा सकते हैं। और यहाँ इस साइड में जो आपका साउंड का जैक है, जैसे आप ईयरफोन या हेडफोन लगाकर इस साउंड कार्ड को अपने पीसी या फिर लैपटॉप में इंसर्ट करके रिकॉर्डिंग कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो गाइज़ ये जो ओटीजी है ये तो मैंने अलग से मंगाया था, ये किसी और काम के लिए है, तो ये इसके साथ आया नहीं है, तो इसको हम साइड में रखते हैं। तो गाइज़ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारी है वो है हमारा माइक। तो ये हमारा माइक है और ये है हमारा माइक wr800 right का, बड़ी ही अच्छी क्वालिटी का माइक है और ब्लू कलर में माइक है गाइस। और इस जो आप ये आवाज़ अभी सुन रहे हैं ना, ये मैं इसी माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो गाइस अब हमें, मैं आपको बताता हूँ कि आपको एक लगाना कैसे है। तो गाइज़ ये हमारा एक एक्सएलआर केबल है, हम इसको अपने माइक में अटैच कर सकते हैं कुछ इस तरह, जैसे कि हमने अटैच कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है, जो हमारा 3.5 पॉइंट mm का जैक है वो हमें अपने साउंड कार्ड में लगाना है। तो साउंड कार्ड में लगाने के लिए जैक को आपको माइक वाले ऑप्शन, जो वहाँ पे माइक का ऑप्शन दे रखा था, उसमें आपको इंसर्ट करना है। ये इंसर्ट करने के बाद आप साइड में अपना साउंड में ईयरफोन या फिर वो लगा सकते हैं हेडफोन, और फिर आप इसको लैपटॉप में लगा के कनेक्ट करके रिकॉर्डिंग कर सकते हैं बड़े ईजीली। तो गाइज़ ये कुछ ऐसा इसका इंटरफेस था और इस बॉक्स के अंदर हमें ये चीज़ें मिलती हैं गाइज़। तो माइक भी बड़ी अच्छी क्वालिटी का है। और अरे हाँ गाइज़, एक चीज़ तो मैं भूल ही गया, तो अरे इसको साइड में रखो पहले। तो गाइज़ ये इसका कैप है जो हमें कवर कह रहा था, वो इसका कवर ये है, बड़ी पुअर क्वालिटी का है, इतना अच्छा भी नहीं है। तो हम इसको ऐसे लगा सकते हैं और ऐसे लगाने के बाद हम इसको रिकॉर्डिंग आप करना चाहो तो कर सकते हैं, पर मैं इसको लगा के बिल्कुल भी एडवाइस नहीं करूँगा कि आप रिकॉर्डिंग करें, क्योंकि इसमें बहुत आवाज़ कुछ कम कम सी आती है। तो गाइज़ ये जो चीज़ है आप देख रहे हैं, ये इसका स्टैंड है जो मैंने अलग से मंगा रखा है। तो अगर आपको ये ख़रीदना होगा, ये मुझे 400 कुछ करीब का पड़ा था। तो अगर आपको ये भी चाहिए तो मैं आपकी, आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो गाइज़ अब मैं बता देता हूँ कि अगर आपको इसमें अपना माइक फिट करना हो या अटैच करना हो तो आप कैसे करेंगे। तो गाइज़ मैं आपको बता दूँ कि ये जो आपका स्टैंड है, आपको ये जो छोटी सी चीज़ दिख रही होगी, ये एक तरह से आपको खोलनी पड़ेगी ऐसे, और ये जो आपका बीच में गैप दिख रहा है, गैप दिख रहा है, इसको आपको अपने टेबल के बीच में लगाकर इसको टाइट कर लेना है। टाइट करने के बाद आप अपने स्टैंड को इसमें लगाकर वहाँ से टाइट करके यहाँ पे अपना शॉक माउंट और माइक लगाकर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं बड़े ईजीली। तो ऐसे आप अपने माइक से रिकॉर्डिंग कर पाएंगे ना बिना हाथ में, आपको माइक हाथ में पकड़ने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, और आप बड़े ही अच्छी तरीके से खड़े होकर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको कौन सा रिव्यू अच्छा लगा और माइक आपको जो भी पसंद है वो आप मुझे कमेंट पर लिख सकते हैं। तो गाइज़ बहुत ही कम बजट में ये माइक आपके लिए बहुत अच्छा है। तो गाइज़ अगर आपको चैनल, हाँ गाइज़ अगर आपको चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार गाइज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लें। साइड में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट भी आ रहा होगा, तो आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे मैं अलग अलग ट्यूटोरियल्स डालता रहता हूँ, कवर्स डालता रहता हूँ और अलग से इंपॉर्टेंट न्यूज़ डालता रहता हूँ रिकॉर्डिंग से रिलेटेड, म्यूज़िक से रिलेटेड। तो आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो guys thank you watching, thank you subscribing and I will see you in the next one. So bye bye guys, keep learning, keep supporting and love you as always.